नमश्कार आप देख रहें निशन निउस सोलन की पावर हाउस रोड पर अजदू नकाब पोशों ने दिन दहारे गोली चलाई जिससे सारे शहर में संसनी फैली हुई है चला मुख्याले के समीब खाकी से बेखाफ हमलावर गोली चलाने के बाद मौके से पैदल ही फरार हो गए गटला सप्रोल पुलिस चौकी से महां 100 मीटर दूर किये जहां अग्यात हमलावरों ने एक बेपारी के घर पर दो नाउर गोली चलाने की कोशिश करी लेकिन उसकी एक ही गोली चली वह दूसरी मिस हो गई है परतिक दर्सियों के अनुसार हमलावर पैदल आया था और उसने राम कुमार मिटल और उसने राज कुमार मिटल की गाड़ी पर गोली चलाई हमलावरों का इरादा राज कुमार मिटल को मारना था हमलावरों ने इस से पहले मिटल को धंकी वरे फोन भी किये थे जिसके बाद उन्हें पुलिस सुरक्षा भी मोहिया करवाई गई है एसपीट सोलन डॉक्टर मधुसूदन ने भी मौके का दोड़ा किया मौके पर पुलिस कोई गोली का खोखा भी मिला है पुलिस की तपसीश जा रही है और पुलिस मौके पर बारीकी सहर पहलों की जाच कर रही है अतरिक पुलिस अधिक चक डॉक्टर श्रेव कुमार शर्मा ने जानकारी देते में बताया है कि आज सुबह पुलिस को सूचना मिली कि राजकुमार मितल के घर पर किसी अग्यात वैक्ती ने गोलियां चलाई है जिसमें पुलिस मौके पर पहुँचकर चानवीर कर रही है और आगामी कारवाई की जा रही है उन्होंने बताया है कि बाहर जाने वाले सारे रास्तों को सील कर दिया गया है और हम रावर चल दी पुलिस की गिर्फ्त में होंगे मैं सपून चौकी पे सूचना मिली थी कि यहां पे एक बिजनसमेन है मिस्टर राजकुमार मितल इनके घर के बाहर फाइरिंग हुई है इस पे हमारी चौकी इंचार्ज अपनी टीम के साथ तुरंद मौके पे पहुँचे थे यहां पे बाहर रोड पे एक खाली खोल मिला है जिससे ऐसा लगता है कि एक फाइर यहां पे हुआ है इसके बाद जो यहां की CCTV कैमराज लगे हैं उनको खंगाला गया तो इसमें देखा गया है कि कोई देखती है जिसने लाल रंग की टी-शट पहनी है और उसने यहां पे दो-तिन फाइर करने की कोशिश की है इसमें पूरे का पूरा अभी फिलाल पूरी की पूरी जो डिस्ट की बाउंडरी ने उनको सील किया गया है हर गाड़ी की चेकिंग की जा रही है और इसमें केस तर्च करके आगे एक फुर्टर इन्वेस्टिकेशन की जाएगी और जल से जल दिन विप्ति को पकड़ा जाएगा सोलन से अमरपीत पुंच की रिपोर्ट Will you doubt your dreams or decide to succeed At Shulini University You join the next generation of top professionals and problem solvers Through world class innovation and research Shulini University Think learning, think success